Newton third law of motion. So अभी तक हमने न्यूटन का फर्स्ट लॉ पढ़ लिया, न्यूटन का सेकंड लॉ पढ़ लिया, अब देखते हैं न्यूटन का थर्ड लॉ क्या है। सो let's say कि मेरे पास जो है इस समय टू बॉडीज हैं ए एंड बी। तो क्या हो रहा है कि बी जो है एक्सटर्नल फोर्स लगा रही है ए के ऊपर। तो अब एक नेचुरल सा क्वेश्चन अराइज होता है कि क्या ए भी फोर्स लगा रहा होगा वही सेम फोर्स बी के ऊपर। अब जैसे कि अगर मेरे पास कोई स्प्रिंग है इस तरीके से, तो जब मैं स्प्रिंग को ऊपर से इस पे फोर्स लगाता हूँ एफ, तो ऑब्वियसली स्प्रिंग भी कुछ फोर्स लगाती है हमारे हैंड के ऊपर। अगर मैं इसको हैंड से नीचे दबाऊंगा तो ये स्प्रिंग भी हमारे हैंड के ऊपर कुछ फोर्स लगाएगी, है ना। तो वो जो फोर्स होगी उसी के ऊपर न्यूटन ने एक अपना Third law of motion निकाला था, वही आज हम पढ़ने वाले हैं। अब जैसे कि अगर हम एक और एग्जांपल लें कि अगर मेरे पास एक अर्थ है, अर्थ के ऊपर कोई स्टोन है, अगर इस तरीके से स्टोन है तो ऑब्वियसली इस पर एक जी लग रहा होगा, ग्रेविटेशनल पुल। तो अगर इस स्टोन पर जी लग रहा है जो अर्थ लगा रही है, तो क्या ये स्टोन भी कुछ अमाउंट में फोर्स लगा रहा होगा अर्थ के ऊपर, ताकि अर्थ जो है स्टोन की तरफ अट्रैक्टेड हो। तो ऑब्वियसली अगर अर्थ का मास जो है बहुत ज़्यादा है, कैपिटल एम से लेट से डिनोट किया, स्मॉल एम लेट से स्टोन का मास है, तो ये मास ज़्यादा होने की वजह से हमें वो फोर्स दिखाई नहीं देती या फिर हम उसे फील नहीं कर सकते। लेकिन न्यूटन की भाषा में बोलें तो उसने बोला था कि ऐसा होता है कि जो स्मॉल मास का स्टोन है ये भी अर्थ को अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है, लेकिन इसका मास इतना कम होता है कि और इतनी फोर्स कम जनरेट होती है कि हम उसे ना कैलकुलेट कर पाते, ना उसका कुछ रिजल्ट होता, मतलब अर्थ को उसका कुछ इफेक्ट भी नहीं पड़ता उस स्टोन की तरफ से जो वो पुल खींच रहा है अर्थ को, है ना। तो इसी तरीके से जो है न्यूटन का Third law of motion निकला था। तो उसके कुछ एक स्टेटमेंट है कि to every action there is always an equal and opposite reaction. तो यानी कि अगर आ, किसी फोर्स एफ से मैं, अगर हमारे पास दो बॉडीज है, लेट से ए और बी, तो अगर बॉडी ए बॉडी बी पर कुछ फोर्स लगा रही है एफ, तो बॉडी बी भी बॉडी ए पर फोर्स लगाएगी सेम अपोजिट डायरेक्शन में एफ। अगर यहाँ पे फोर्स लग रही है एफ बी के कारण, तो ऑब्वियसली जो बी पर है उस पर भी फोर्स लग रही होगी सेम मैग्नीट्यूड में, लेकिन अपोजिट डायरेक्शन में ए के कारण। तो इसे बोलते हैं force on A due to B and इसे बोलेंगे force on B due to A. तो force on A due to B जो होती है वो इक्वल होती है force on B due to A, बस नेगेटिव हो जाएगी डायरेक्शन में। तो यानी हम ये बोल सकते हैं कि force on A due to B plus force on B due to A is equal to आ जाएगा जीरो। तो यानी कि हम बोल सकते हैं कि जो इंटरनल फोर्सेज होती हैं वो इसी वजह से हम कंसिडर नहीं कर कर चलते, क्योंकि वो एक दूसरे से कैंसिल आउट हो जाती हैं, क्योंकि वो अगर एक बॉडी है जो दूसरी बॉडी पर फोर्स लगा रही है तो दूसरी बॉडी भी पहली बॉडी पर उतनी ही फोर्स लगाएगी, लेकिन अपोजिट डायरेक्शन में। लेकिन और अगर हम दोनों का रिजल्टेंट लेंगे तो वो हो जाएगा जीरो। इस वजह से हम इंटरनल फोर्सेस को कंसिडरेशन में नहीं लेते हैं, और इसी वजह से बस एक्सटर्नल फोर्सेस को कंसिडरेशन में हम ले रहे थे जब हमने सेकंड लॉ भी पढ़ा था। सेकंड लॉ में जब हम force is equal to M A पढ़ रहे हैं तो ये जो फोर्स है ये एक्सटर्नल फोर्स है, एक्सटर्नल फोर्स।
ओके पहले नोट डाउन कर लो, फिर हम इसे और अच्छे तरीके से समझते हैं। ओके सो मूव करते हैं। तो न्यूटन का यही कहना था कि फोर्सेस कभी भी अकेली एग्जिस्ट नहीं करती नेचर में, वो हमेशा एक पेयर की फॉर्म में एग्जिस्ट करती हैं। सो जिस तरीके से यहाँ पे अगर हमारे पास दो बॉडी है ना ए और बी तो इनके ऊपर जो फोर्सेस लग रही हैं वो हमेशा पेयर्स में लग रही हैं। तो और इसे देखें तो कि अब अगर हमारे पास जो है कोई बॉडी ए है और कोई बॉडी बी है सेम हम बॉडी ए बॉडी बी ले लेते हैं। सो, अगर ए के ऊपर कुछ फोर्स लग रही है जो बी के कारण लग रही है यानी कि force on A due to B इसे लिख भी देते हैं। कन्वेंशन इसी तरीके से हम यूज़ करेंगे कि फोर्स ऑन इसका मतलब है force on A due to B ठीक है? और force on B due to A को हम इस तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं। यानी कि फोर्स जो बी पर लग रही है ए के कारण और ये फोर्स जो ए पर लग रही है बी के कारण। सो ये दोनों आपस में इक्वल हैं और अपोजिट डायरेक्शन में लग रही हैं। इसलिए हम ये कह सकते हैं कि जो फोर्सेज होती हैं वो हमेशा पेयर्स में एग्जिस्ट करती हैं। यानी कि force A B is equal to minus of force B A क्योंकि डायरेक्शन अपोजिट है। और इसे हम लिख सकते हैं कि force on A by B is equal to force on B by A बस डायरेक्शन यहाँ पे नेगेटिव हो जाएगी, ठीक है? सो इस तरीके से ही मूव करते हैं। और ऐसा नहीं होता कि मान लो अगर स्प्रिंग जैसे स्प्रिंग का एक और एग्जांपल लें तो स्प्रिंग को अगर मैंने फोर्स लगाकर इसे कुछ दबाया तो ऑब्वियसली स्प्रिंग भी कुछ फोर्स जो है ऊपर की तरफ़ लगाती है, जिसे हम स्प्रिंग फोर्स भी बोलते हैं, ठीक है? तो जो स्प्रिंग फोर्स लगाएगी, जो और हमने दबाया, ये दोनों फोर्सेस इक्वल हो जाती हैं। अब इक्वल तो हो गई, लेकिन ये डिफरेंट डिफरेंट डायरेक्शंस में लग रही है हमारे पास। सो, ऐसा नहीं होता कि अगर मैंने फोर्स लगाई इधर से तो कुछ दो तीन सेकंड बाद जाकर दूसरी बॉडी भी फोर्स लगा रही है। अगर ये कोई बॉडी ए है या कोई बॉडी बी है ये बॉडी ए फोर्स लगा उस पर लग रही है एफ़ ए बी और इधर से लग रही है एफ़ बी ए तो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि इन दोनों के बीच में कोई टाइम लैग होगा। ये दोनों फोर्सेस साइमल्टेनियसली लगती हैं और इमिडिएटली लगती हैं। जैसे ही हमने ये फोर्स लगाई तुरंत एफ़ बी ए भी उधर वाली साइड से लग जाएगी। ठीक है तो ये जो है तीन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। एक पहला कि फोर्स एग्जिस्ट इन पेयर्स नीचे लिख देते हैं पहला पॉइंट है कि फोर्स एग्जिस्ट इन पेयर्स दूसरा पॉइंट ये हो गया कि जो फोर्सेज हैं एफ़ ए बी वो इक्वल हैं और अपोजिट डायरेक्शन में लग रही हैं और उनके बीच में कोई टाइम लैग नहीं है। And there is no time lag दोनों साइमल्टेनियसली लग रही हैं। ठीक है, और तीसरा पॉइंट जो हो गया, वो ये हो गया कि ये जो फोर्स ए बी है, वो सॉरी तीसरा पॉइंट यही हो गया अपना कि फोर्स ए बी जो है वो इक्वल होती है फोर्स बी ए के, लेकिन अपोजिट डायरेक्शन में अप्लाई होती है वो फोर्स। तो इसे ही हम बोलते हैं कि एक्शन और रिएक्शन फोर्सेज हैं जो डिफरेंट बॉडीज पर लग रही हैं, कोई सेम बॉडी पर नहीं लग रही, और ये एक पेयर की तरह एक्ट कर रही हैं। इसी वजह से हम जो इंटरनल फोर्सेज होती है ना बॉडी की, उनको कंसिडरेशन में नहीं लेते। और यही एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि जब भी हम पार्टिकल्स के बारे में पढ़ते हैं या फिर कोई भी मूविंग ऑब्जेक्ट या फिर किसी बॉडी के बारे में पढ़ रहे हैं तो इंटरनल फोर्सेज मैटर नहीं करती क्योंकि वो आपस में कैंसिल आउट हो जाती हैं क्योंकि वो एक पेयर्स की फॉर्म में होती हैं। तो ये तीन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं Third law of motion के। इसके ऊपर अभी हम एक क्वेश्चन भी देखेंगे तो ये और क्लियर हो जाएगा कि किस तरीके से हम पढ़ते हैं इसको। पहले ये नोट कर लो, स्क्रीनशॉट ले लो इसका। सो ये है हमारे पास क्वेश्चन कि हमारे पास टू आइडेंटिकल बिलियर्ड बॉल्स होती हैं जो एक स्ट्राइक कर रही हैं रिजिड वॉल से। तो अगर मेरे पास ये कोई वॉल है इस तरीके से, तो इस पर दो बॉल स्ट्राइक कर रही हैं with same speed but at different angle and get reflected without any change in speed. Figure, figure हमारी, चलो फिगर हम ड्रॉ ही कर देते हैं कि एक बॉल जो है वो इस तरीके से आती है you velocity से और we velocity से वापस चली जाती है, और यहाँ पे कोई बॉल आ रही है you velocity से और we velocity से इस वाली डायरेक्शन में मुड़ जाती है। इसका जो एंगल दे रखा है वो हमें दे रखा है थर्टी डिग्री। सो ये दो बॉल्स हैं, ठीक है, दोनों बॉल्स के हमें इस तरीके से डायरेक्शन भी गिवन है। अब हमें बताना है the direction of the force on the wall due to each ball, यानी कि अब ये बॉल जो है इस वॉल पर किस डायरेक्शन में फोर्स अप्लाई कर रही होंगी वो हमें कैलकुलेट करना है। सेकंड चीज जो हमें कैलकुलेट करनी है वो कि the ratio of the magnitude of impulses imparted to the balls by the wall, यानी कि दोनों बॉल की तरफ से जो इम्पल्स एक्ट हो रहा है या इम्पल्स लग रहा है उन दोनों को हमें बस डिवाइड करके लिखना है, ठीक है। <clears throat> Question तो समझ में आ ही गया होगा। Let's say ये केस ए है मेरा, ये केस बी, बी है। तो अगर मैं केस ए की बात करूँ तो केस ए के केस में क्या हो रहा है, अगर मैं मोमेंटम कैलकुलेट कर रहा हूँ एक्स डायरेक्शन में इनिशियल, इनिशियली इतना था, सो वो था मेरा mass into initial velocity u. और अगर मैं वाई डायरेक्शन में देखूँ तो वाई डायरेक्शन में तो कोई वेलोसिटी है ही नहीं, तो इसलिए वाई डायरेक्शन में मोमेंटम क्या हो गया मेरा जीरो। इसी तरीके से अगर मैं, अ, फाइनली देखूँ एक्स डायरेक्शन में कितना मोमेंटम है, तो ये जो बॉल है इस, ये वापस इसी, इसी डायरेक्शन में चली गई, तो यानी बस डायरेक्शन अपोजिट हुई है और वेलोसिटी भी, तो ये हो जाएगा minus of M into V. और अगर मैं वाई डायरेक्शन में इसका मोमेंटम देखूँ तो वो हो जाएगा मेरा जीरो, क्योंकि वाई डायरेक्शन में कोई वेलोसिटी नहीं है। तो अगर मैं एक्स कंपोनेंट देखूँ इम्पल्स का, तो मेरे पास एक्स कंपोनेंट जो हो जाएगा वो हो जाएगा मेरे पास, अ, P X minus, P X final minus P X initial, P X final minus P x initial. तो ये हो जाएगा मेरे पास माइनस ऑफ, अ, अगर वेलोसिटी हमें दे रखी है सेम, तो ये वी नहीं, ये you he consider करो इसे, ठीक है। तो ये हो जाएगा minus of two M U, क्योंकि हमें वेलोसिटी सेम गिवन है। तो ये मेरा एक्स डायरेक्शन में हो गया momentum, change in momentum basically अगर हम बोले तो।
तो हम ये देख सकते हैं कि जो इम्पल्स होते हैं और जो फोर्स होती है उनकी डायरेक्शन तो हमारे पास सेम होती है। और जिस जैसा कि हम यहाँ पे इस, इससे देख पा रहे हैं कि जो चेंज इन मोमेंटम है वो आया मेरा नेगेटिव डायरेक्शन में। तो जो फोर्स होगी ball on the ball due to the wall is normal to the wall, ये बात तो हमें समझ में आ गई, और ये होगी नेगेटिव एक्स डायरेक्शन में। अगर हम बात करते हैं force on ball due to the wall, लेकिन अब हमने पढ़ा है कि न्यूटन के थर्ड लॉ की वजह से कि अगर बॉल पर जो है इस नेगेटिव डायरेक्शन में फोर्स लग रही है तो यानी वॉल पर जो है उसके अपोजिट डायरेक्शन में फोर्स लगी बराबर, तो इसलिए जो फोर्स ऑन वॉल है ना due to ball, force on wall due to ball, ये हो जाएगा हमारा पॉजिटिव डायरेक्शन में, पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन में। यानी कि जो फोर्स लग रही है ना वॉल पर, दीवार पर बॉल के कारण, वो लग रही है पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन की तरफ। पहले केस में देखा हमने। अगर मैं अब दूसरे केस की बात करूं, case number two, case number B में क्या हो रहा है कि हमारी जो बॉल है वो किसी एंगल में आ रही है, मतलब कुछ उसके पास इनिशियली कुछ उसके पास एंगल है, तो हम उसी हिसाब से उसको मोमेंटम कैलकुलेट करेंगे। तो उसका जो इनिशियल मोमेंटम हो जाएगा वो हमें गिवन है पी एक्स इनिशियल, तो पी एक्स इनिशियल मेरा हो जाएगा M U cos theta, theta यहाँ पे थर्टी डिग्री गिवन है, ठीक है। और इसी तरीके से जो पी वाई हो जाएगा इनिशियल, वो हो जाएगा मेरा minus M U sine theta, sine thirty degree, इस तरीके से, ठीक है। और अगर मैं देखूं पी एक्स फाइनल, तो P x final direction opposite direction है, तो हो जाएगा minus M U cos thirty. और अगर मैं देखूं पी वाई फाइनल, तो ये हो जाएगा minus M U sine thirty. तो अगर मैं एक्स कंपोनेंट देखूंगा तो एक्स कंपोनेंट इस केस में आ जाएगा मेरा माइनस का टू एम यू और कॉस थर्टी डिग्री। और वाई कंपोनेंट मैं अगर माइनस करूंगा तो वाई कंपोनेंट आप खुद सोचो, फाइनल माइनस इनिशियल करूंगा तो दोनों सेम है, तो ये तो हो जाएगा जीरो, तो वाई कंपोनेंट हो जाएगा मेरा, ठीक है। तो इस केस में मैंने जब एक्स कंपोनेंट देखा तो वो आ गया माइनस टू एम यू, और इस केस में जो एक्स कंपोनेंट है वो आ गया माइनस का two M U cos thirty. तो ये हमारा चेंज इन मोमेंटम आ गया। और हमसे पूछा था कि इम्पल्स बताओ क्या होता है, तो इम्पल्स जो है अपना चेंज इन मोमेंटम होता है। सेकंड केस में अगर मैं देखूंगा तो ये हो जाएगा, इम्पल्स का हमें रेशियो पूछा हुआ है सेकंड पार्ट में, तो सेकंड पार्ट में अगर मैं इम्पल्स का रेशियो निकालूंगा तो ये हो जाएगा माइनस का two M U divided by minus का two M U cos thirty degree. वैसे माइनस कंसिडर ही नहीं करते हम यहाँ, ठीक है। तो ये हो जाएगा मेरा one upon cos thirty degree और आंसर आ जाएगा ये टू बाई रूट थ्री, या फिर इसे मैं लिख सकता हूँ approximately root three by one point seven कुछ होता है, तो ये हो जाएगा वन पॉइंट, ये आ गया मेरा रेशियो ऑफ इम्पल्स। और यहाँ पे मैंने निकाल दिया कि फोर्स किस डायरेक्शन में लगेगी, तो यही था इस क्वेश्चन में। इसी तरीके से हम करते हैं।
सिंपल हमने चेंज इन मोमेंटम निकाल लिया। चेंज इन मोमेंटम हमारा इम्पल्स होता है तो सेकंड पार्ट उससे सॉल्व हो गया। और हम यहाँ पर चेंज इन मोमेंटम को देखकर भी पता लगा सकते हैं कि फोर्स ऑन वॉल किस डायरेक्शन में लगेगी। क्योंकि जैसे यहाँ पे चेंज इन मोमेंटम मेरा नेगेटिव आ रहा था तो यानी कि नेगेटिव डायरेक्शन में लग रही होगी हमारी बॉल पर फोर्स, जो दीवार लगा रही है बॉल पर वो नेगेटिव डायरेक्शन में लगा रही है। यानी कि बॉल जब यहाँ से टकराएगी तो इस डायरेक्शन में वापस आ गई अगर ये दीवार है है ना, तो ये जो है मेरी इस डायरेक्शन में फोर्स लगा रही है नेगेटिव डायरेक्शन में। और इसी तरीके से जब इधर से बॉल आ रही थी वो भी इस तरफ भेज दिया, यानी उधर भी क्या हुआ, नेगेटिव में आया मोमेंटम का चेंज, यानी वो भी बॉल पर फोर्स इस डायरेक्शन में लगा रही है ये वाली दीवार। तो न्यूटन के थर्ड लॉ का मतलब है कि ये अपोजिट डायरेक्शन में भी एक फोर्स लग रही होगी, यानी जो दीवार पर जो फोर्स लगा रही है बॉल वो कहाँ लगा रही होगी, इसके अपोजिट डायरेक्शन यानी इधर। तो force on wall by ball, तो ये हो गया एफ डब्ल्यू बी, और इधर हो जाएगा force on wall by ball इधर, और यहाँ पे है मेरा force on ball by wall, और यहाँ पे ये हो जाएगा force on ball by wall, इस तरीके से। मैं इसे हाईलाइट भी कर देता हूँ। ये force on wall by ball, ये इधर हो गया और ये इधर इस डायरेक्शन में, ठीक है। ये हमने निकाल लिया और हमसे चेंज इन मोमेंटम मतलब उनका रेशियो पूछा था मोमेंटम्स का, तो वो भी हमने डिवाइड कर दिया इस तरीके से और आ गया।